सुप्रीम कोट में पंजाब सरकार ने कबूल किया है कि पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला की हत्या सुरक्षा में कमी की वज़े से हुई है पंजाब सरकार के वकील एडवोकेट जनरल गुर्मिंदर सिंग गैरी ने सुप्रीम कोट में दायर हलफ नामे में इस बात को स्वीकार किया है शीश अदालत में कबूल नामे के बाद मुसेवाला के पिता बलकौर सिंग सरकार पर हमलावर हो गए है शीरोमडी अकाली दल ने भी सिंगर की हत्या पर सरकार को खेरा है एक रिपोर्ट की मताबिक मुसेवाला के पिताब बलकौर सिंग ने कहा कि सरकार को अपने कबूल नामे के बाद उन लोगों पर F.I.R. करनी चाहिए जुनकी वज़ा से सुरक्षा घटाई गई उन्होंने जमेदार लोगों के खिलाफ राक्षन की मांग करता हुए कहा कि सच जुबान पर आ जाती है इस हत्या में आरोपियों की भूमिका से ज़ादा पंजाब सरकार का रोल है लौरेंस बिश्नोई ने जेल से डेर साल पहले इंटरव्यू दिया लेकिन सरकार अभी तक कुछ पता नहीं लगा पाई है शिरोमडी अकाली दल के वरिष्ट निता विक्रम सिंग मजाथिया ने कहा कि मुसेवाला की हत्या के मामले में सरकार के खिलाफ भी केस दर्ज होना चाहिए उन्हेंने कहा कि सुरक्षा कवर वापस लेने के दो दिनों के भीतरी सिंगर की हत्या हुई